सब्सक्राइब करें हमारे चैनल शेप अप यो लाइफ को और बल आइकन क्लिक करें नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए तो आज मैं आपको लिके जा रही हूं अपनी किचन में जह मैं बना रही हूं तो अगर आप अभी तक यह एक्स्क्यूस बना रहे हैं कि आपके पास अपने लिए टाइम नहीं है तो भूल जाएं और ट्राइब इस सूपर डिलिशूस हेल्दी एज़ी रेसिपी तो इसके लिए आपको चाहिए दो स्लाइस अटा ब्रेड एक स्लाइस पर लगाएंगे प दाल चिनी पाउडर का यूज़ करना इसलिए इंपोर्टन है विकॉज इस लोड़िद पावर्फुल एंटियोक्सिदेंट्स यह आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने के साथ साथ आपको हार्ट प्रॉब्लम से भी सेफ रखता है रोस्ट इट फॉर फ्य प्याज साथी कैपसिकम और कुछ टोमेटोस साथी ले रही हूँ अपनी एक्टिविटी के अकॉर्डेंडी दो होल एग्स आप चाहें तो एक होल एग और दो एगवाइट्स भी ले सकते हैं एग्स आपको परवाइड करते हैं प्रोटीन एन वाइटमीन बी 12 वाइल जो चीज हैं उनका कॉंटिविशन होता है वाइटमीन सी और वाइटमीन के के लिए स्मॉल अमाउंट ऑफ कैपसिकम अनियन एंड टोमेटो आपकी दिन भर की वाइटमीन सी और वाइटमीन ए की 15% ज़रुरत पूरी कर देता है पैंकेक्स बनाने के लिए में ले रही हूँ वन फूर्थ कप ऑफ मिल्क हाफ अ कप ऑफ फ्लोर एक एग और साथी कुछ पीसिस ऑफ बनाना बेकिंग पाउडर और साथी प्रोटीन पाउडर अगर प्रोटीन पाउडर आप नहीं यूज़ कर रहे हैं कोई बात नहीं आप हनी भी यूज़ कर सकते हैं अब इसको अच्छी तरह से ग्राइंट करेंगे और थोड़ा सा ओयल स्प्रेट करेंगे तवा के उपर और स्प्रेट कर देंगे पैंकेक्स इस हाई कार्बो हाइडर ब्रेकफास जो आपकी दिन भर की फिजिकल एक्टिविटी के लिए इनफ इनर्जी प्रवाइड करता है पैंकेक्स के साथ स्प्रेट करें अपनी पसंद का कोई भी फ्रूट और साथ स्प्रेट करें कुछ हनी और इंज्वाइट वेरी इजी एंड टेस्टी रेसिपी वेजटिवल सैंविच उसके लिए आपको चाहिए स्मॉल अमाउंट ऑफ स्प्रेट कॉंस कुछ पनीर चाहिए और साथ इसमें एड करेंगे ब्लैक पेपर और सॉल्ट लिटल अमाउंट ऑफ योगर्ट मिक्सिट वेल और इसको स्प्रेट कर देंगे हम आटा बेट के स्लाइस पे और रोस्ट करेंगे फूर फ्यू सेकिंद्स स्मूदी मनाने के लिए हम ले रहे हैं कुछ कर्ड साते कुछ पीसिस ऑफ बनाना अनार के दाने पालक के पत्ते एंड प्रोटीन पावडर एंड मैं फेवरिट दालचीन नी पावडर एड सम वाटर और मिक्सिट वेल और बेक्फास्ट इस रेड़ी इस मोर फन अगर आप को स्मूदी इंजॉय करने के साथ कोई कमपिडेटर भी मिल जाए तो